हेलो स्टूडेंट, पिछली वीडियो में मैं आपको चैप्टर 22 रीड करा चुकी हूँ और चैप्टर का नाम है two shop, topic question answer. इस वीडियो में मैं 22 टू शॉप के क्वेश्चन आंसर डाल रही हूँ, वो आपको अच्छे से कर लेने हैं। ओके, आपको इस वीडियो में देखकर और अपने क्वेश्चन आंसर कर लेना, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many shops were there, कि वहाँ पर कितनी दुकानें थी। तो आंसर है हमारा there were to shop. कितनी दुकानें थी? हमने जो स्टोरी पढ़ी थी the two shop, उसमें चैप्टर का नाम भी टू शॉप है, तो उसमें कितनी दुकानें थी? There were two shops. Okay, question second, what was a smiling man, कि वो हंसमुख जो आदमी था वो कौन था, ठीक है। Who was a sorry who was a smiling man. Okay, उसके बारे में बताना है कि कौन सा आदमी था जो आ, मुस्कुराता था, ठीक है, उसके चेहरे पर मुस्कान रहती थी। आंसर है हमारा the shopkeeper of the book shop was a smiling man. जो बुक शॉप का दुकानदार था, शॉपकीपर था, वो स्माइलिंग मैन था। तो आंसर है, क्या लिखना है हमें? The shopkeeper of the book shop was a smiling man. Okay, third question है हमारा, why did no one came come to the sweet shop. Why did no one come to the sweet shop, की स्वीट शॉप पर कोई एक भी नहीं आता था, क्यों? ठीक है, तो हमारा आंसर है नो वन के come came to the sweet shop because, ये हमारा जो आंसर है वो है no one came to the sweet shop because the shopkeeper of the sweet shop was a frowning man. Frowning man, frowning man क्या होते हैं? जिसके भवारे चढ़े रहते हैं, जो हमारी देसी भाषा में बोल देते हैं ना कि वो सलमटे पड़ना, भंवारे चढ़ना और माथे में तोड़ी वगैरह, ये बोलते हैं ना, वो होता है फ्रोइंग। ठीक है, तो आंसर फिर से करते हैं हम, no one came to the sweet shop because, क्योंकि the shopkeeper of the sweet shop was a frowning man, क्योंकि उस जो दुकानदार था उसकी माथे में हमेशा सलवटें पड़ी रहती थी, वो ऐसा दिखता था कि जैसे वो गुस्से में है। ठीक है बच्चों, आपको ये अपने क्वेश्चन आंसर अपनी नोटबुक में डाल लेने हैं अच्छे से। ओके।